Hello friends, welcome to Literary Love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे famous Indian poetess Sarojini Naidu की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है Village Song. ये एक मल्टी dimensional poem है जहां real, mystical और mythical इन तीनों को यूज़ किया गया है। साथ ही इस पोएम में ट्रेडिशनल इंडियन लाइफस्टाइल को भी बताया गया है। पोएम की स्पीकर एक विलेज गर्ल है और वो अपनी प्रॉब्लम के बारे में हमें बताती है कि किस तरह रात हो चुकी है और अभी तक वो अपने घर नहीं जा पाई है। साथ ही वो अपने फैमिली से अपने अटैचमेंट को भी डिस्कस करती है कि कैसे उसका परिवार उसके लिए फ़िक्र कर रहा होगा और उसे ढूंढ रहा होगा। फ्रेंड्स, ये पोएम 22 लाइंस की है जो दो स्टैंजाज में बांटी गई है और हर स्टैंजा में 11 लाइंस हैं। फ्रेंड्स, Sarojini Naidu एक पोएट होने के साथ ही एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट भी थी। उनका जन्म हुआ था 13 फरवरी 1879 में और उनकी डेथ हुई थी 2 मार्च 1949 में। उन्हें नाइटिंगेल ऑफ इंडिया भी कहा जाता था। इंडिया के इंडिपेंडेंस में उनका एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल रहा है। जो भी आंदोलन हुए थे उसमें उन्होंने बहुत ज़्यादा पार्ट लिया था। तो चलिए फ्रेंड्स, अब पोएम पर आते हैं और इसे लाइन बाय लाइन रीड कर समझने की कोशिश करते हैं। फ्रेंड्स, आज भी इंडिया के कई हिस्सों में लोगों के घरों पर पानी नहीं आता और घर की जो औरतें होती हैं उन्हें बहुत दूर चलकर जाना पड़ता है किसी नदी या कुएं से पानी लाने के लिए। यहाँ इस पोएम में भी कुछ ऐसी ही सिचुएशन है। एक फीमेल है, एक औरत है जो पानी लाने के लिए गई थी और अब उसे घर पहुँचने में देर हो गई है क्योंकि अंधेरा हो गया है। Full are my pitchers and far to carry, यानी यहाँ एक विलेज वुमेन है जो कहती है कि मेरे पिचर्स यानी मेरे घड़े पानी से भरे पड़े हैं और मुझे इन्हें बहुत दूर तक उठाकर ले जाना है। Lone is the way and long, और जो रास्ता है वो लोन है यानी सुनसान है और लॉन्ग है यानी लंबा है। एक सुनसान और लंबा रास्ता है जिससे होकर मुझे घर जाना है। Why oh why was I tempted to tarry, यानी क्यों, आखिर क्यों मैं टेम्प्ट हो गई, ललचा गई ठहरने के लिए। टैरी का मतलब होता है ठहरना। Lured by the boatman song, और उस नाविक के गाने से बहक कर, यानी आखिर उस नाविक का गाना सुनकर मैं क्यों बहक गई और वहाँ पे ठहर गई, अपने घर को क्यों नहीं गई। Swiftly the shadows of night are falling, यानी बहुत ही तेज़ी से रात का अंधेरा छा रहा है, रात हो रही है। Hear oh hear is the white crane calling, यानी सुनो, ध्यान से सुनो, क्या वो एक सफ़ेद सारस की आवाज़ है? फ्रेंड्स, क्रेन जो है वो एक बर्ड होती है जिसे हिंदी में सारस कहा जाता है। तो पोइट बोल रही है कि ये आवाज़ जो मुझे सुनाई दे रही है, क्या वो किसी क्रेन की, किसी सारस की है?
Is it the wild owl's cry, यानी क्या वो किसी जंगली उल्लू की आवाज़ है? यानी वो समझ नहीं पा रही हैं कि कौन सा पक्षी है, क्या वो कोई सारस है या कोई उल्लू है। There are no tender moonbeams to light me, यानी मुझे रास्ता दिखाने को चाँद की हल्की रोशनी भी नहीं है। आसमान में चाँद नहीं है, इसलिए चाँद की रोशनी धरती पर नहीं पड़ रही है, मुझे कुछ भी ठीक से दिखाई नहीं दे रहा है। If in the darkness a serpent should bite me. Friends, serpent का मतलब होता है सांप। तो यहाँ पर वो लड़की कहती है कि अगर इस अंधेरे में मुझे कोई सांप काट लेगा, बाइट कर लेगा, और if an evil spirit should smite me, यानी अगर कोई बुरी आत्मा मुझ पर हमला करेगी, मुझे मारने की कोशिश करेगी। स्माइट का मतलब होता है हमला करना, यानी अगर मुझे कोई सांप काट लेगा या कोई मुझ पर बुरी स्पिरिट हमला करेगी तो क्या होगा, मैं इनसे मर जाऊंगी और किसी को पता भी नहीं चलेगा क्योंकि मैं बिल्कुल अकेली हूँ। राम रे राम I shall die, यानी अब वो अपने भगवान राम से कहती है कि राम मैं मर जाऊंगी, इसलिए मुझे बचाओ। ये एक तरह की रिक्वेस्ट है, यानी पोइट जो है वो भगवान से रिक्वेस्ट कर रही है कि वो बहुत खतरे में है, वो उन्हें बचा लें। और अब उसे अपनी फैमिली की याद आ रही है। वो सोच रही है कि अगर वो घर नहीं पहुंची तो उसकी फैमिली क्या सोचेगी, कितनी फिक्र करेगी। My brother will murmur why doth she linger, यानी मेरा भाई बड़बड़ाएगा, धीरे धीरे बोलेगा कि आखिर मैं क्यों रुक गई, अभी तक घर वापस क्यों नहीं आई हूँ। वो इस बारे में सोचेगा। My mother will wait and weep, और मेरी माँ मेरा इंतज़ार करेगी और आंसू बहाकर मेरे लिए रोएगी। Saying O safe may the great gods bring her, और वो ये बोलेगी कि काश भगवान मेरी बेटी को सेफली घर पहुंचा दे। The Jamuna's waters are deep, यानी जमुना जो नदी है उसका पानी बहुत गहरा है, उसी नदी से वो पानी लाने गई थी। The Jamuna's waters rush by so quickly, और साथ ही जमुना का पानी बहुत ही तेज़ गति में बहता है। यानी उनके मन में ये भी एक ख्याल आ सकता है कि कहीं वो लड़की जमुना नदी में डूब गई या बह तो नहीं गई। The shadows of evening gather so thickly, यानी शाम की परछाई इतनी जल्दी छा रही है, इतनी जल्दी रात हो रही है। Like black birds in the sky, जैसे आसमान में काले पक्षी आ गए हों और इसलिए ही ये अंधेरा छा गया है।
Oh if the storm breaks what will betide me, यानी अगर अभी कोई तूफान शुरू हो गया तो मेरा क्या होगा, मुझे उस तूफान से कौन बचाएगा। Safe from the lightning where shall I hide me, और साथ ही जब बिजली चमकेगी तो उससे बचने के लिए मैं कहाँ छुपूंगी, इस सुनसान रास्ते पर मेरे बचने के लिए, छिपने के लिए कोई जगह नहीं है। Unless thou succour my footsteps and guide me. Friends, succour का मतलब होता है गाइड करना, सहायता करना। तो वो कहती है कि जब तक आप मेरे कदमों को सकर नहीं करेंगे, उनकी मदद नहीं करेंगे और मुझे रास्ता नहीं दिखाएंगे, राम रे राम आई शैल डाई, तो राम मैं मर जाऊंगी, मैं बच नहीं पाऊंगी। फ्रेंड्स, यहाँ पर ये पोएम ख़त्म होती है। इस पोएम में जहाँ एक तरफ वो लड़की अपने डर के कारण परेशान है और उसे समझ नहीं आ रहा कि क्या करे, वहीं दूसरी तरफ भगवान में उसका पूरा विश्वास है और उसे इस बात की उम्मीद है कि भगवान उसकी हेल्प करेंगे, उसे कुछ नहीं होने देंगे। तो फ्रेंड्स, ये थी Sarojini Naidu की पोएम Village Song.